नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सबका new light with Deepak में बहुत बहुत स्वागत है। पिछले वीडियो में आप लोगों ने ये सीखा कि India Post क्या है, भारतीय डाक क्या है, इसकी स्थापना कब हुई, इसमें कौन-कौन से सुधार हुए और किस-किस वर्ष में कौन-कौन सी नई चीज़ें जोड़ी गई जो हमारे लिए सुविधाजनक हुई। तो पिछले वीडियो को आप लोगों ने बहुत सराहा, बहुत पसंद किया और फिर बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि सर किसी सामान को या किसी पार्सल को या किसी चिट्ठी को जो कि India Post के माध्यम से भेजी गई है कैसे ट्रैक किया जाए, यानी कि कैसे हम जानें कि हमारा सामान कहाँ पर इस समय है, कहाँ से डिस्पैच होकर के और कहाँ पर इस समय रिसीव हुआ है, कितने बजे और कितनी तारीख को, और हमारे पास पहुँचने की कब उम्मीद है। तो इस वीडियो में आज हम आपको विस्तार से सिखाएंगे कि किसी भी पार्सल को आप कैसे ट्रैक करें, कैसे जान पाएंगे कि कहाँ पर वो है। तो मैं आपको सबसे पहले ये दिखाऊंगा मोबाइल के स्क्रीन में कि रिसीविंग कैसे मिलती है और जो रिसीविंग होती है उनमें जो जो लिखे होते हैं, जो शब्द लिखे होते हैं उनका मतलब क्या होता है वो भी आप समझेंगे। फिर लास्ट में आपको एक, एक या दो उदाहरण के माध्यम से ट्रैक करके दिखाऊंगा कि कैसे आप जान पाएंगे कि आपका सामान कहाँ पर है।
तो जब आप कहीं पार्सल भेजते हैं तो आपको ऐसी ही एक रिसीविंग मिलती है। इसमें सबसे ऊपर ट्रांजैक्शन डेट, बुकिंग ऑफिस यानी कि कहाँ से बुक हुई है, फिर बुकिंग ऑफिस का पिन कोड जिसे लिखा है इक्कीस इक्कीस ग्यारह, फिर नीचे लिखा है B P M Santosh Kumar, तो बी पी एम का मतलब होता है ब्रांच पोस्ट मास्टर, फिर उसका नाम होता है, फिर नीचे आर्टिकल नंबर, इसी को tracking number बोलते हैं। ये तेरह अंकों का होता है जो आपके सामने दिख रहा है, सी यू अट्ठाईस नवासी जीरो एक तीन एक। और इसमें खास बात यह है कि लास्ट में I N रहता है, यानी tracking number का जो पहले दो अंक होते हैं वो अक्षर होते हैं सी यू, और लास्ट के दो अंक अक्षर होते हैं I N, और ये चारों कैपिटल में रहते हैं। कुल तेरह अंक होते हैं जिसमें से नौ बीच के अंक होते हैं और चार अक्षर होते हैं किनारे किनारे। फिर सर्विस, इसका वज़न होता है कि कितना वज़न है ये लिखा जाता है, ठीक है। पेड अमाउंट लिखा जाता है, जैसे कि इसका छत्तीस रुपये है, तो ये वज़न के हिसाब से बढ़ता जाता है। फिर उसके बाद जिसने भेजा है, जैसे हमने भेजा है, ये हमारी पर्ची है, तो सेंडर नेम Deepak कुमार साहू लिखा है, और कहाँ गया है वो एड्रेस नेम के नीचे लिखा रह गया, जैसे लिखा हुआ है ऋषि कुमार। फिर उनकी डिलीवरी ऑफिस का पिन कोड रहेगा, यानी कि कहाँ पे उसको जाना है। देखिए डिलीवरी ऑफिस पिन नीचे लिखा गया है, ठीक है। तो इतना डिटेल रहता है, यानी कहाँ से भेजा गया है उसका पिन कोड, कहाँ जाएगा उसका पिन कोड, नाम दोनों का, और कौन भेज रहा है उसका भी नाम, और कितने वज़न का है ये रहता है। तो ये आपका एक प्रमाण होता है कि आपने कहीं भेजा है।
और अगर पहुंचने में दिक्कत होती है तो इसमें जो ट्रैकिंग आईडी नंबर है उसी के माध्यम से आप पता करेंगे। तो अब हम आगे आपको एक ट्रैकिंग आईडी से लॉगिन करके दिखाते हैं कि कैसे आप पता करेंगे कि कौन सा पार्सल, मतलब कौन पार्सल कहाँ पर है। तो हम सीधे मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं और लिखते हैं India Post tracking number. ये आपको लिख करके सर्च करना है। जब सर्च करेंगे आप तो देखिए लिखा है ना इंडिकेट ए रिक्वायर्ड फील्ड, तो आपका जो तेरह अंकों का ट्रैकिंग आईडी कोड है आपको वही लिखना है, सी यू कैपिटल लेटर में, बाकी के अंक लिखिए। उसके बाद लास्ट में जो I N है वो भी आपको कैपिटल लेटर में लिखना है। और उसके बाद नीचे वैल्यू एट द एक्सप्रेस, यानी कि इसका मान क्या होगा ये आपको इसमें भरना है। सात में जीरो जाएगा, कितना बचेगा, सात। तो जो ये कहता है उसी तरह से आपको करके और सर्च करना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने पूरा डिटेल आ जाएगा। ये देखिए पूरा डिटेल, बुक कितने तारीख को हुई, कहाँ से हुई, तारीख लिखी है, समय लिखा है, ठीक है। चलिए एक दूसरा चेक करते हैं इसी तरह से। इसमें भी आपको कंसाइनमेंट नंबर यानी कि tracking number आपको डायल करना है, सी you three nine जो भी है आपका। उसके बाद आपको इवेल्युएट द एक्सप्रेस जो आपको नीचे लिखा गया है उसी को आपको मतलब उसका वैल्यू लिखना है कि कितना होगा, और उसके बाद लिख करके आपको सर्च करना है। जब सर्च कर देंगे तो कुछ थोड़ा सा समय लगेगा, वो नेट पर डिपेंड करता है, उसके बाद खुल जाएगा। जैसे ही खुलेगा फिर से यहाँ पे देखिए कब बुक हुआ, कितनी तारीख को बुक हुआ, समय, उसके बाद पार्सल है ये। और सबसे नीचे जब आप जाएंगे ना तो एकदम शुरुआत से होगा कि सबसे पहले कहाँ से इसको डिस्पैच किया गया, सबसे नीचे से लेकर के ऊपर तक जाता है। तो आइटम रिसीव्ड डेट रहेगा, डिस्पैच डेट रहेगा, फिर वो उसके बाद कहाँ गया, कितने बजे गया, कब वहाँ पहुँचा, कब वहाँ से डिस्पैच हुआ दूसरी जगह के लिए, कहाँ के लिए हुआ, ये भी सब मेंशन रहता है। एग्जैक्ट समय भी लिखा जाता है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ से हो करके आपका पार्सल उचित स्थान पे पहुँच रहा है। पूरा डिटेल है और ये परमानेंट डिटेल रहता है, नेट पे हमेशा शो करेगा, आप कभी भी इसे चेक कर सकते हैं। आपके पास पार्सल पहुंच जाएगा तब भी आप इसको चेक करेंगे तो ऐसे ही दिखेगा। तो आप इसी तरह से किसी का भी ट्रैकिंग आईडी लेकर के, चाहे speed post हो, कोरियर हो या पार्सल हो, इसी तरह से आप जो है चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया कि आप ट्रैकिंग आईडी से ट्रैक कैसे करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए और आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं हमको आप ज़रूर बताइए कमेंट के माध्यम से। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।